नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS news live. खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पर। 10 पेटी देसी शराब बरामद, 5,50,000 का माल उड़ाया, देसी शराब अड्डे पर छापा मारा। अब देखते हैं खबरें विस्तार से। कामठी के नए पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले साई मंदिर अड्डा पुल के पास पुलिस ने अवैध रूप से शराब की कार से तस्करी करने वाले दो आरोपियों को पकड़कर उनके पास से 10 पेटी देसी शराब जब्त कर ली है। इस कार्रवाई में पुलिस ने वाहन सहित कुल 5,74,000 का माल भी जब्त कर लिया है। प्राप्त जानकारी अनुसार मंगलवार को कामठी नया पुलिस थाने का पथक पेट्रोलिंग कर रहा था। इस दौरान पथक को गुप्त जानकारी मिली हुंडई वरना में शराब की तस्करी की जा रही थी। सूचना के आधार पर पुलिस ने उक्त कार को साई मंदिर अड्डे पुल के पास से नाकाबंदी कर रोका और उसकी तलाशी ली। तलाशी लेने पर कार में 10 पेटी देसी शराब पाई गई। इस शराब की कुल कीमत 24,960 रुपये बताई गई। कार की कीमत 5,50,000 रुपए बताई गई। इस कार्रवाई में पुलिस ने आरोपी प्रवीण भीमराव वंजारी तेलीपुरा निवासी और खुशाल बनवारी लाल शर्मा सत्तू हलवाई चौक कामठी निवासी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं दूसरी खबर, शहर में फ्लिपकार्ट कंपनी के कार्यालय के सामने से 5,50,000 का माल चोरी के आरोप में एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है। शहर पुलिस ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया। रंजीत पवार निवासी शिवारा जिला अमरावती गिरफ्तार किए गए हैं। संदिग्ध का नाम मोहम्मद शाकिर वलाद अब्दुल रजाक इनामदार उर्फ शाकिल निवासी पुणे ने शहर थाने में शिकायत दर्ज कराई। शिकायत के अनुसार टेम्पो चालक शाकिल शहर के मेन लाइन इलाके में एक फ्लिपकार्ट कार्यालय में कंपनी को सामान लेकर 4 नवंबर 2019 को पहुंचे। टेम्पो फ्लिपकार्ट कार्यालय के बाहर खड़ा था। इसी खड़ी टेम्पो से एक अज्ञात चोर ने फ्लिपकार्ट कंपनी का करीब 5,60,000 रुपए का माल चोरी कर लिया। मामला शहर थाने में दर्ज किया गया था। इस बीच पुलिस ने आरोपी की तलाश में तलाश अभियान शुरू किया था, लेकिन पुलिस को सफलता नहीं मिली थी। वहीं तीसरी खबर, पुलिस ने खड़ाका खेत परिसर में दो मोहा फूलों की गाउठी शराब भट्टी पर छापा मारा। दो संदिग्ध आरोपियों को गिरफ्तार किया। छापेमारी 26 जून को शाम 7 से 8 के बीच हुई। साथ ही सारा सामान नष्ट कर दिया गया। पुलिस ने कार्रवाई के दौरान दो संदिग्धों को गिरफ्तार किया। खड़का खेत परिसर में एक देसी दारू भट्टी शुरू है। पुलिस ने खड़का खेत परिसर में जाकर निरीक्षण किया। अब वक्त हो चला है एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।